Hello friends, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करने वाले हैं Yes bank के बारे में। Yes bank ने एक बड़ा प्रॉफिट पोस्ट किया है अपने क्वार्टरली रिजल्ट में और कई रिटेल इन्वेस्टर्स का एक्सपेक्टेशन था कि at least 10 to 15 percent upper side move होगा, लेकिन जब मार्केट खुला तो इसका ऑपोजिट देखने को मिला। कई शेयर होल्डर्स इसे होल्ड करके बैठे हुए थे, उनके सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया है Yes bank ने। उसके पीछे कई कारण हैं फ्रेंड्स और कई न्यूज़ेस निकल कर आए हैं जो कि हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसमें तेज़ी क्यों नहीं आई है और तेज़ी कब आ सकती है, जो Yes bank को ऑलरेडी होल्ड करके बैठे हुए उन्हें क्या करना चाहिए और जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए, ये सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। उससे पहले एक रिमाइंडर देना चाहता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। सबसे पहले तो हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। Yes bank अभी ट्रेंड कर रहा है थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे, थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो लगभग एक परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ये ओपन हुआ था फोर्टीन रुपीज़ पर और ये हाई लगाया फोर्टीन रुपीज़ टेन पैसे और ये लो लगाया थर्टीन रुपीज़ फोर्टी पैसे। मेरा भी मानना था कि इसमें एक बड़ी तेज़ी आएगी। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि एआरसी का जो इन्वेस्टमेंट का प्लान है उसके बारे में भी कुछ अनाउंसमेंट होगा रिजल्ट के अनाउंसमेंट के साथ, लेकिन ऐसा कुछ निकल कर नहीं आया फ्रेंड्स, जिसकी वजह से अभी भी कई रेटिंग एजेंसीज इसे सेल करने की सलाह दे रहे हैं, जो कि हम आगे बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर एआरसी के रिलेटेड कुछ न्यूज़ आ जाती तो इसमें एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलती थी, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला फ्रेंड्स, जिसके चलते आज Yes bank में गिरावट देखने को मिल रही है। चलिए अब हम एनएसई पर देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ आप देख सकते हैं बाई क्वांटिटी लगे हुए हैं three crore twenty five lakhs sixty two thousand के और सेल क्वांटिटी लगभग सिक्स करोड़ के करीब, यानी कि सेलर्स बायर्स पर हावी है, जिसके चलते इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड आप लगभग टेन करोड़ फाइव लैक्स की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है फोर करोड़ फाइव लैक्स की। परसेंटेज में देखें तो forty point three seven percent की डिलीवरी उठाई गई है। चलिए अब हम बीएसई पर भी देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore thirty eight lakhs eighty seven thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है sixty one lakhs twenty eight thousand की। परसेंटेज में देखें तो forty four point one three percent की डिलीवरी उठाई गई है। मुझे लगता है कि जहां तक फॉल होना था Yes bank फॉल हो चुका है। यहाँ से एक ट्रेंड रिवर्सल बनता है, क्योंकि रिजल्ट के आने के बाद कई रेटिंग एजेंसीज ने इसे नेगेटिव रेटिंग दी है और सेल करने के लिए सजेस्ट किया है, लेकिन अभी भी Yes bank सस्टेन कर रहा है थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे पर। इससे हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि Yes bank अभी स्ट्रांग है। जो न्यूज़ के लिए बेसब्री से सबका इंतजार था रिजल्ट्स का, उसमें आपने देखा ही है कि लगभग 74% का प्रॉफिट पोस्ट किया है Yes bank ने और डिपॉजिट में भी एक अच्छा परसेंटेज दर्शाया है। लोन और एडवांसेस में भी एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है फ्रेंड्स। ओवरऑल कंपेयर टू पिछले क्वार्टर, इस क्वार्टर में एक अच्छा रिजल्ट पोस्ट किया है Yes bank ने। चलिए अब हम देख लेते हैं क्या न्यूज़ निकल कर आई है। यहाँ आप देख सकते हैं Yes Bank profit up 74% but analyst recommend sell on the stock, here is why.
Yes bank ने 74 परसेंट का प्रॉफिट पोस्ट किया है, उसके बाद भी एनालिस्ट इसे सेल करने की सलाह दे रहे हैं फ्रेंड्स। चलिए जान लेते हैं किस लिए इसे सेल करने की सलाह दे रहे हैं। अगर यहाँ आप देखें तो एनालिस्ट का मानना है कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट एक बड़ा कंसर्न रहा है स्टार्टिंग से, जब से प्रशांत कुमार जी ने इसकी भागदौड़ संभाली है। अभी भी वही मानना है एनालिस्ट का Yes bank के एनपीएस में सुधार आने के लिए और समय लग सकता है। तो उनका मानना है कि Yes bank को सुधार लाने में और थोड़ा समय लग सकता है, जिसके चलते इन्होंने सेल करने की सलाह दी है। और अगर हम आगे यहाँ देखें तो there are some initial signs of recovery but uncertainty around corporate book stress building up, selling restrictions on private bank. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिकवरी के इनिशियल साइंस तो दिखे हैं, लेकिन अभी भी रिकवरी करने के लिए समय लग सकता है। अगर हम आगे देखें तो उन्होंने टेन रुपीज़ का टारगेट दिया है, जिसके चलते एक प्रेशर देखने को मिल रहा है Yes bank में। जैसे ही इसका रिजल्ट निकल कर आता है, कोई ना कोई रेटिंग एजेंसी निकल कर आती है और इसे सेल करने की सलाह देती है, जिसके चलते एक प्रेशर बिल्ड हो जाता है और इसमें सेलिंग देखने को मिलती है। यह हर क्वार्टर होता हुआ आ रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं analyst corroborated the view of former SBI chairman Rajnish Kumar, who recently said that the bank may take two more years to stabilise. Rajnish Kumar जो कि एसबीआई के फॉर्मर चेयरमैन हैं, उन्होंने भी कहा था Yes bank अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन उसे स्टेबलाइज होने के लिए और दो साल लग सकते हैं। और अगर आप यहाँ देखें तो the private lender reported a 34.3% year on year growth in the net profit. Yes bank ने 74.3% का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ बताया है और नेट प्रॉफिट निकल कर आया है 225 करोड़ और उनका नेट इंटरेस्ट इनकम जो कि एनआईआई गिरकर 23.4% ईयर ऑन ईयर निकल कर आ रहा है 1512 करोड़। ओवरऑल Yes bank ने एक अच्छा क्वार्टरली रिजल्ट पेश किया है फ्रेंड्स, लेकिन अभी भी जो एनपीएस है वो काफ़ी मात्रा में होने की वजह से रेटिंग एजेंसीज ने सेल करने के लिए सजेस्ट किया है, जिसके चलते आपको एक प्रेशर देखने को मिल रहा है। और दोबारा से आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर एआरसी इम्प्लीमेंट हो जाता है, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स को इनवाइट किया गया है उन्हें शॉर्टलिस्ट भी कर लिया गया है, अगर एआरसी इम्प्लीमेंट हो जाता है तो एक बड़ी तेज़ी देखने की संभावना है। जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा कि इसे होल्ड करके चलिए। अभी एआरसी का फाइनलाइजेशन भी होना बाकी है। जैसे ही फाइनलाइज हो जाता है और इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाते हैं तो इसमें बड़ी तेज़ी आने की संभावना है। तो इसे होल्ड करके चलिए, बेचने की गलती मत करिए। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी कहा था कि आपका विजन थ्री टू फाइव इयर्स होना चाहिए, तभी इसमें इन्वेस्ट करने के लिए सोचिए। जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहा है उन्हें भी मैं सजेस्ट करूंगा कि ये भी एक अच्छा लेवल है, दोबारा आपको ये लेवल नहीं मिलेगा, तो आप इस लेवल पर बाइंग कर सकते हैं। और जब भी आप बाइंग कर रहे हैं एसआईपी में इन्वेस्ट कीजिए, जो कि थर्टी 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 परसेंट अपना कैपिटल स्प्लिट कर कर इन्वेस्ट कीजिए, ताकि आपको एक अच्छा मुनाफा देखने को मिले। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव दिखा तो लाइक कर कर एनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए, ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले।